Hello friends, welcome back. I hope आप सब ठीक है। मैं हूँ Rimi. इस वीडियो पे आप देखेंगे cushion cover की डिज़ाइन। इसके ऊपर मैंने मधुबनी पेंटिंग किया है। हम सबको पता है मधुबनी पेंटिंग कितनी कलरफुल और कितनी खूबसूरत होती है, तो ज़रूर इसको ट्राई कीजिए कोई भी प्लेन cushion cover या फिर कोई Pillow Cover के ऊपर। So let's start.
Colour के लिए आप देख सकते हैं ये है फेविक्रिल की फैब्रिक कलर, ये सॉफ्ट करके अलग से लिखा होता है, और दूसरा है एक्रेलिक कलर। ये देखिए दोनों बोतल ऑलमोस्ट सेम देखने की होती है, सेम ही है ऑलमोस्ट। ये है एक्रेलिक कलर। ये कलर बहुत आसानी से मार्केट में आपको मिल जाएगी और फैब्रिक कलर थोड़ी सी मुझे तो नहीं मिलती है, मैं यह ऑनलाइन परचेज़ की थी। दोनों ही आप कपड़े के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। पहले आउटलाइन के बाद cushion cover जितना आपको पेंट करना है उसके पहले आउटलाइन कर लीजिए चारों साइड, और उसके बाद उसके सेंटर पे हमें एलिफेंट की आउटलाइन कर लेना है पहले, उसके बाद हमें कलर करना है। मेरी आउटलाइन हमेशा टेढ़ी मेढ़ी होती है, आप अच्छे से आउटलाइन कर सकते हैं। और पेंसिल को थोड़ी लाइट कलर यूज़ करें। मैं यहाँ कैमरे में जस्ट दिखाने के लिए मैं यह डार्क कलर की पेंसिल यूज़ कर रही हूँ, आप एकदम लाइट करके यूज़ करें। ये होगा एकदम सेंटर पे। और कलर के लिए आप दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, बट क्या होता है एक्रेलिक कलर से ज़्यादा फैब्रिक कलर अच्छे होते हैं कपड़ों के ऊपर और उसकी लॉन्ग लास्टिंग ज़्यादा होती है और कपड़ों के जो कलर के जो फेड होने की चांसेस होती है वो बहुत कम होती है। तो फैब्रिक कलर ज़्यादा अच्छा है। अब यहाँ देखिए, यह पहले पिंक कलर, सॉरी ये है डीप ब्रिल कलर, आप पिंक कलर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप अपने जो पसंद है वो कलर भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ये डिज़ाइन वाइट के ऊपर करेंगे तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत होगा। तो मैंने सोचा मेरे पास वाइट तो ज़्यादा नहीं है, सोचा एक बार कुछ डिफरेंट कलर के ऊपर करते हैं, तो इसलिए मैंने इस कलर के ऊपर कर रही हूँ। ये वाइट कलर के ऊपर बहुत अच्छा होगा। आप पिंक भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यह फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ, कोई बात नहीं, आप राउंड ब्रश से भी आप यूज़ कर सकते हैं। और अब पेंट करने के टाइम ध्यान रहे इसके नीचे कोई भी थिक पेपर रख सकते हैं, न्यूज़पेपर नहीं, कोई भी थिक पेपर रखिए और कार्डबोर्ड रख सकते हैं। मैं यहाँ इसके नीचे एक कार्डबोर्ड रख के फिर डिज़ाइन कर रही हूँ। अब यहाँ मैं ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ। बहुत कलरफुल होगा और बहुत खूबसूरत होगा देखना। आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो बहुत आसानी से आपको ये बन जाएगी। इसमें बहुत छोटी छोटी वर्क होती है मधुबनी पेंटिंग में, इसलिए टाइम थोड़ी ज़्यादा लगती है।
आप इसको Pillow Cover के ऊपर भी आप कर सकते हैं। और अगर आपको बेडशीट के ऊपर डिज़ाइन देखना है तो कुछ दिन पहले मेरी एक वीडियो थी टेबल क्लॉथ के ऊपर, आप उसको थोड़ी ब्रॉड करके आप बेडशीट के ऊपर भी आप कर सकते हैं। वो बहुत खूबसूरत है, बहुत कलरफुल है, आप उसको एक बार देख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन पे अलग से है, प्लेलिस्ट में है। यहाँ देखिए मैं यहाँ राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ 0 नंबर के। पहले आउटलाइन करके उसके बाद हमें ब्लैक कलर को फिल कर लेना है। ये 0 नंबर ब्रश को आप हल्के हाथ से करेंगे तो एकदम पेंसिल की तरह ये आपको पेंट हो जाएगी। देखिए ऐसे। एक्चुअली यह 2 एलिफेंट है इसलिए पहले थोड़ी मुश्किल होती है समझना, बट आप बाद में जब हो जाएगा आउटलाइन के बाद आप समझ जाएंगे। ये देखिए दो अलग अलग। अब ऐसे आउटलाइन के बाद इसके सेंटर पे एकदम इसके कलर को फिल कर लेना है ब्लैक कलर से। देखिए अब अभी फ्लैट ब्रश में यूज़ कर रही हूँ क्योंकि बहुत जल्दी काम हो जाती है, आप राउंड ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए ये बाकी की जो एक्स्ट्रा जो जगह था खाली था तो उसके सारे हमें ब्लैक कलर से फिल कर देना है। अब यहाँ मैं भूल गई थी पिंक कलर से फिल करना, तो यहाँ मैं पिंक कलर से फिल कर दे रही हूँ ये कलर। अब ये पिंक कलर सॉरी ये डीप ग्रीन कलर अच्छे से ड्राई हो जाए उसके बाद ही हमें वाइट कलर से ये छोटी छोटी फ्लावर को करना है। पहले इसको अच्छे से ड्राई होने दीजिए, नहीं तो अब जब तक ये थोड़ा थोड़ा मतलब गीला रहता है ना तो क्या होता है, ये वाइट कलर से जब करेंगे तो एकदम स्प्रेड हो जाती है। तो स्टेप बाय स्टेप करना है और कलर एक अच्छे से ड्राई हो जाए उसके बाद इसके ऊपर दूसरा कलर से हमें कर लेना है। यहाँ मैंने लेमन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ। अब ये ग्रीन कलर ड्राई हो गई है उसके बाद ही मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। अब यहाँ जो छोटी सी एक लाइन था उसको मैं ग्रीन येलो कलर से कर रही हूँ। इसके ऊपर जैसे होगा सेम, ये नेक्स्ट ये एलिफेंट के ऊपर भी सेम होगा। देखिए फिर से मैं राउंड ब्रश और वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ। और आफ्टर वॉश ये कुछ भी नहीं होगा, आप आसानी से इसको वॉश कर सकते हैं। कोई भी डिटर्जेंट से कीजिए, कोई माइल्ड सा डिटर्जेंट, और इजी से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। और इसको हैंड वॉश करें, मशीन में के अंदर बिल्कुल इसको ना दे, इसको हाथ से ही वॉश करें। अब यहाँ ब्लैक कलर भी अच्छे से ड्राई हो जाए उसके बाद ही कीजिए। यहाँ वाइट कलर करना है। देखिए धीरे धीरे ये एलिफेंट कितना अच्छा लग रहा है।
ये छोटी छोटी वर्क ज़रूर कीजिए तो ही ये पेंटिंग की यही एक खूबसूरती है। इसमें बहुत छोटी छोटी वर्क है। अब यहाँ वाइट कलर से एक लाइन ड्रॉ कर लेना है, यहाँ भी सेम होगा। देखिए कितना आसान है। यहाँ मैंने येलो कलर कर दी थी गलती से, अब वाइट करें। আর যদি বাঙালি হও আমাকে বাংলাতে কমেন্ট করতে পারো, কি জানতে চাও বলতে পারো, আমি তোমাদের সমস্ত প্রশ্নের উত্তর বাংলাতেই উত্তর দেব। और मेरी व्लॉग की चैनल है, आप चाहे तो उसको एक बार देख सकते हैं, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगी। और ब्रश के लिए मैं अरोरा के ब्रश यूज़ करती हूँ, वो बहुत मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं, लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगी। और कॉटन के ऊपर करने से पहले उसको अच्छे से वॉश कर लीजिए, वॉश करके उसको प्रेस कर लीजिए, उसके बाद आप इसके ऊपर पेंट करें। इसके मैं ये भूल गई थी इनकी <laughs> ईयर करना, तो ये ठीक से कीजिए, ब्लैक कलर ड्राई हो जाए उसके बाद कीजिए। मैं क्यों बार बार बोल रही हूँ, क्योंकि मेरे साथ ऐसा होता है, ड्राई होने से पहले मैं बहुत बार कलर करती थी और बहुत स्प्रेड होता था एकदम, कलर बहुत स्प्रेड होने से क्या होता है, बहुत ख़राब हो जाती है, तो उसको इसलिए मैं बार बार बोलती हूँ उसको ध्यान रखिए। और सूट के ऊपर, दुपट्टा के ऊपर, wall painting, switch board painting, ये सब अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है अलग अलग। अब यहाँ जो बॉर्डर हमने बनाई थी वहाँ देखिए ऐसे लीव्स को करना है। मैं यहाँ ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ। सारे बॉर्डर पे हमें सेम करना है। ये मैं फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ, 6 नंबर के फ्लैट ब्रश। सारे लाइन जहाँ पहले सारे लाइन पे करना है आपको, सिर्फ एक लाइन पे नहीं। यह भी आप मनपसंद कलर यूज़ कर सकते हैं। देखिए ऐसे। और फिर भी आपको और भी डिटेल्स में जानना है कौन से कपड़ों के ऊपर कौन से कलर से पेंट करना है, तो डिस्क्रिप्शन पे एक वीडियो है, आप उसको देख सकते हैं। अब देखिए ऐसे ब्लैक कलर से इसको आउटलाइन कर लेना है। ये अच्छे से ड्राई हो जाए ग्रीन कलर, उसके बाद कर लीजिए। मैं यहाँ फिर से राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। राउंड ब्रश सबसे जो मुझे बहुत यूज़ होती है वो है राउंड ब्रश। अब देखिए इसके एकदम सेंटर से एक लाइन एकदम ड्रॉ कर लेना है एकदम सीधा। देखिए अब ऐसे है ना, बहुत आसान। इसको ज़रूर ट्राई कीजिए अपने कोई भी cushion cover या Pillow Cover के ऊपर। ये देखिए सारे लाइंस को सेम कर लेना है। और यहाँ मैंने लास्ट में मैं यहाँ एलिफेंट के एक पैर करना भूल गई थी, तो ये बाद में देखा ये खाली खाली लग रहा है, इसको पहले ही कर लीजिए। ये मैं भूल गई थी इसलिए मैं बाद में कर रही हूँ। Thank you so much for watching this video. Have a very very good day. Take care. और अगर आपको इस टाइप की वीडियोस देखना पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कीजिए अगर आपको इस वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे। Thank you, bye.